Hello friends, welcome to my channel hashtag creative Aarti Porwal. दोस्तों मैं हूं आरती और आज मैं सभी नीट स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लाई हूं। दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है, नीट ट्वेंटी ट्वेंटी वन के एग्ज़ाम के लिए, उसके एंट्रेंस एग्ज़ाम के एप्लीकेशन फॉर्म के लिए और सिलेबस के लिए कितनी भी बच्चे परेशान हैं और कोई भी अभी तक निर्णय नहीं आया था। तो दोस्तों आज अभी एक अर्जेंट ये फैसला हुआ है एन टी ए के सुझाव पर शिक्षा व स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ बच्चे सभी की अहम बैठक जो है होनी है, उसमें क्या जो निष्कर्ष निकलना है ये सारी अपडेट मैं आपको दूंगी। लेकिन उसके पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर करिएगा। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि ये बिल्कुल लेटेस्ट आज के पेपर की न्यूज़ है। दोस्तों आज के पेपर में भी यही निकला है, एन टी ए के सुझाव पर शिक्षा व स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ पच्चीस को होगी अहम बैठक। तो दोस्तों जो बैठक है वो पच्चीस को होगी, लेकिन निकला क्या है कि साल में दो बार हो सकती है नीट की परीक्षा। तो देश में जो मेडिकल कॉलेजों की संख्या है वो दी हुई है, कोर्स के बारे में भी निकला है, तो पूरा मैं आपको एक एक करके बताती हूँ। देश के मेडिकल कॉलेजों में प्रवेश के लिए अब छात्र छात्राओं के पास अधिक संभावनाएं होंगी। शिक्षा और स्वास्थ्य मंत्रालय साल में दो बार नीट कराने पर विचार कर रहा है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एन टी ए के सुझाव पर दोनों मंत्रालय पच्चीस जनवरी को इस संबंध में बैठक करके निर्णय लेंगे। शहर से करीब दस हजार छात्र छात्राएं प्रतिवर्ष नीट में शामिल होते हैं। तो कोरोना काल में पिछले वर्ष नीट की परीक्षा तीन महीने देर से हुई थी। मई में होने वाली परीक्षा अगस्त में हुई थी। कई छात्र इस प्रवेश परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन करने से वंचित रह गए थे। तो इस बार छात्रों की मांग है कि साल में दो बार परीक्षा कराई जाए, जिससे छूटे हुए छात्र छात्राओं को दूसरे चरण में मौका मिल सके। इस बात को ध्यान में रखते हुए एन टी ए ने उच्च शिक्षा व स्वास्थ्य मंत्रालय को सुझाव दिया है कि दो बार प्रवेश परीक्षा हो सकती है। इसके लिए रणनीति बनाए जाने की जा सकती है, रणनीति बनाई जा रही है। मेडिकल की तैयारी कराने वाले वरिष्ठ शिक्षक डॉक्टर एस पी सिंह ने बताया, दो बार प्रवेश परीक्षा के अलावा ऑनलाइन ऑनलाइन परीक्षा कराए जाने की योजना भी बनाई जा रही है। ज्यादातर छात्र ऑनलाइन परीक्षा कराए जाने के पक्ष में है, जबकि कुछ छात्रों ने इंटरनेट कनेक्टिविटी व ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले जो छात्र हैं उस उन्होंने ऑफलाइन परीक्षा को कराने की मांग की है। उन्होंने बताया है कि कोविड नाइन्टीन के चलते स्कूल से कॉलेजों तक ऑनलाइन कक्षाएं लगाकर पढ़ाई गई हैं, इसलिए इस प्रणाली के साथ परीक्षा आयोजित कराई जा सकती है। इसके अलावा आपको ये भी बता दूं, जो कोर्स के बारे में न्यूज़ निकली है कि सेवेंटी परसेंट कोर्स घटाकर पूरा पेपर आप सॉल्व कर सकेंगे। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने सी बी एस ई के ग्यारहवीं व बारहवीं का जो पाठ्यक्रम है वो थर्टी परसेंट कम कर दिया है। इसका असर आपके नीट पर बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा।
मंत्रालय ने ये साफ कर दिया है कि जिस प्रकार पहले एक सौ अस्सी अंकों का प्रश्न पत्र आता था, उसी तरह इस बार भी प्रश्न पत्र आएगा। सी बी एस ई के तैयार किए गए सत्तर फीसदी पाठ्यक्रम से पैंतालीस अंकों के भौतिकी यानी फिजिक्स, पैंतालीस अंकों का केमिस्ट्री व नब्बे अंकों के जो बायो का पेपर आता था वो ऐसे ही आएगा, यानी आपके एक सौ अस्सी क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे। जिन छात्रों ने पूरे पाठ्यक्रम से पढ़ाई की है वे भी प्रश्न पत्र हल कर सकेंगे। और विशेषज्ञों की राय है कि छात्र सत्तर फीसदी पाठ्यक्रम कंठस्थ कर लें, कमी रह जाती है तो बचे हुए तीस फीसदी पाठ्यक्रम से महत्वपूर्ण प्रश्नों को तैयार कर लें। यानी जो आपके जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं वो पूरे एक सौ अस्सी ही रहेंगे। पैंतालीस फिजिक्स, पैंतालीस केमिस्ट्री और नब्बे क्वेश्चंस बायो के रहेंगे। लेकिन जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ में सिलेबस कम किया गया है तो उस सिलेबस से कम क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी आप पूरा पेपर कर सकते हैं। सेवेंटी परसेंट जो आपका पाठ्यक्रम है वही आप जो याद करके जाएं तो भी आपका पेपर हो जाएगा। अगर बचे हुए तीस परसेंट पाठ्यक्रम से महत्वपूर्ण प्रश्नों को तैयार कर सकते हैं तो तैयार कर लें। तो इस पर अभी कोई इस पर कोई अभी फैसला नहीं आया है कि नीट के जो पेपर में सिलेबस कम किया जाएगा या क्वेश्चन के नंबर्स बढ़ाए जाएंगे। इसमें तो यही दिया है कि पूरे एक सौ अस्सी क्वेश्चन आते थे वही आएंगे और सेवेंटी परसेंट पाठ्यक्रम से ही आएंगे। अब आपको बता दूं कि देश में जो मेडिकल कॉलेजों की संख्या है वो दो सौ बहत्तर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है, यानी इकतालीस हज़ार तीन सौ अट्ठासी सीटें हैं। दो सौ साठ प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है, यानी पैंतीस हज़ार पाँच सौ चालीस सीटें हैं। और यू पी में बारह मेडिकल कॉलेज हैं जिसमें चौदह सौ उनचास सीटें हैं, यानी एक हज़ार चार सौ उनचास सीट्स हैं। तो आप ये मान के चलिए कि इस बार जो नीट का पेपर है वो ऑनलाइन हो सकता है। कल इस पर अहम बैठक है एन टी ए और शिक्षा मंत्रालय की, स्वास्थ्य मंत्रालय की, ये आपकी कल अहम बैठक हो जाएगी। इस बैठक में जो भी निर्णय आएगा वो कल शाम तक आ जाएगा, तो इसमें ये साफ हो जाएगा। ये तो कंफर्म है कि नीट का पेपर दो बार होगा, बस कंफ्यूजन है डेट की, किस तारीख को होना है, या ऑनलाइन होना है या ऑफलाइन होना है। तो दो चीज़ें आज की न्यूज़ में साफ हो गई हैं कि नीट का पेपर साल में दो बार होगा, क्वेश्चंस की संख्या एक सौ अस्सी रहेगी और सिलेबस जो सेवेंटी परसेंट है इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जो थर्टी परसेंट कम कर दिया गया है उसी के हिसाब से आपका पेपर बनेगा। आपको पेपर करने में कोई भी समस्या नहीं आएगी, ऐसा मानव संसाधन विकास मंत्रालय की तरफ से बयान आया है। तो दोस्तों ये पूरी न्यूज़ थी नीट ट्वेंटी ट्वेंटी वन के स्टूडेंट्स के लिए जो इस बार फॉर्म भरेंगे या जो अभी तक वेट कर रहे थे कि कुछ आ जाए इसका। आ, मैं बहुत दिनों से यूट्यूब पे यही चल रहा था कि पेपर कब होगा, पेपर कब होगा, तो कल ये डेट फाइनल आ जाएगी। बस इंतज़ार है पच्चीस जनवरी यानी कल का। कल सारे जो आपके इसके निष्कर्ष हैं, निर्णय हैं, हो जाएंगे और जैसे ही ये अपडेट आएगी मैं सबसे पहले आपको दे दूंगी कि नीट की डेट इस तारीख को है।
तो इसके लिए आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। और अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। ये बिल्कुल लेटेस्ट आज की आज के पेपर की न्यूज़ है दैनिक जागरण की, जो मैंने आपको दे दी। तो मेरे चैनल से जुड़े रहिए ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you.